I welcome you all my dear friends, आज हम पढ़ेंगे आज की स्टोरी है The Sun and the Wind, सूर्य और हवा, ठीक है, देखो क्या होता है, यह सूर्य और हवा के बीच में आर्गुमेंट हो जाती ही, जगड़ा हो जाता है, दोनों के दोनों बोलते हैं मैं ज़्यादा पावरफूल हूँ, एक बोलता है मैं ज़ है और जो सन है, had an argument, उनके, उनमें क्या हो जाती है, बहस हो जाती है, had an argument मतलब बहस छिड़ जाती है, between, के बीच में, them मतलब उनके, उनके बीच में बहस छिड़ जाती है, as to, की, किस बात को लेगे, as to, who was stronger, of the two, की कौन सक्तिसाली था, है न, of the two, दोनों में से, उन दोन में से, कौन ज़्यादा सक्तिसाली था, ज़्यादा, stronger कौन था, इस बात को लो के, दोनों में क्या हो जाती, argument हो जाती, बहस हो जाती, है न, the wind claimed, जो हवा है, वो claim करती, वो दावा करती, क्या दावा करती है, that, की, it was, वो है, वो है, क्या है, वो थी, क्या थी, stronger, वो ज्यादा stronger है sun से whereas जब की the sun asserted, जो sun है वो भी कहता है, अपनी बाद भी मजबूती से रखना, strongly कुछ कहने को बोलते अजर्ट करना है the sun asserted assert, a double s e r t assert का मतलब कहना, asserted मतलब कहा सूरज ने भी अपनी बात कहा, उसने कहा क्या कहा, that कि it was, वो था क्या था, more powerful than the wind कि वो ज़्यादा सकती साली है हवा से, ज़्यादा powerful है, ऐसा किसने कहा, sun ने कहा दोनों अपनी बात कह रहे है neither of the two दोनों में से कोई एग भी नहीं, दोनों में से कोई एग भी नहीं was मतलब था, नहीं था, क्या नहीं था ready, तैयार नहीं था किस चीज को लेके, to accept ये मानने के लिए तैयार नहीं था स्विकार करने के लिए तैयार नहीं था क्या स्विकार करने के लिए तैयार नहीं था the supremacy of the other supremacy मतलब होता है, महानता या सम्रद्धता है ना महानता को of the other मतलब दूसरे की कोई एक भी दूसरे की महानता को accept करने के लिए क्या नहीं था तयार नहीं था, ready नहीं था समझ मैं आगए ये चीज है ना ready नहीं था कोई भी सब बोलते थे कि मैं ही strong हुगर के फिर क्या हुआ, फिर देखने क्या हुआ just then और तभी they saw, उन्होंने देखा c की second form है saw they saw, क्या देखा, a man उन्होंने एक आदमी को देखा going जाते हुए कहां जाते हुए, on the road सडक पर जाते हुए सडक से जाते हुए सडक पर जाते हुए, एक व्यक्ती को देखा the sun got जो सूरज था got मतलब उसे आया, क्या आया? an idea, उसे एक idea आया एक विचार आया and or it said उसने कहा, उस सूरज ने कहा to the wind, हवा से उस सूरज ने हवा से कहा, क्या कहा सूर्य ने हवा से, सन ने wind से क्या कहा let's test चलो test कर ले, परिच्छा कर ले check कर ले our strength, अपनी सक्ती की परिच्छा कर ले on that man on मतलब पर, that मतलब उस man यान इंसान, उस व्यक्ती पर चलो उस व्यक्ती पर अपनी strength को क्या कर ले हम test कर ले, check कर ले whosoever can make him take off his coat, whosoever मतलब, कौन whosoever, जो कोई भी है न, जो कोई भी है न, can सकता है जो कोई भी सकता है, क्या कर सकता है make him take off उतरवा सकता है, make him take off मतलब उतरवा सकता है, जो कोई भी whosoever मतलब, जो कोई भी, can सकता है make him, उस से क्या करवा सकता है take off, मतलब उतरवा सकता है his court जो कोई भी उस व्यक्ति से उससे उसका court उतरवा सकता है, his court shall be, वो होगा, वो क्या होगा considered, उसे consider किया जाएगा, उसे माना जाएगा, क्या माना जाएगा the winner, विजेता समझो इस लाइन को, बहुत प्यारी लाइन है whosoever, जो कोई भी, can make him take off, उससे उतरवा लेगा his court, उसका court जो कोई भी उससे उसका court उतरवा लेगा shall be considered उसे माना जाएगा, consider किया जाएगा क्या consider किया जाएगा, the winner मतलब विजेता, उसे विजेता घुसित कर दिया जाएगा जो उससे उसकी jacket उतरवा रैकेट को उतरवा लेगा हम दोनों में से, वो क्या हो जाएगा? विनर हो जाएगा यहाँ, ठीक है? यह दोनों ने ऐसी सर्थ लगाई है, ठीक है, देख फूक मार रही हवा उसको, जोर से चल रही हवा, तेख लेते हैं क्या होता है आगे, तो फिर क्या हुआ? तो फिर क्या टू हाइड, छुपने को, पूछा का मतलब यहाँ, आस का मतलब है कहा, यहाँ इसका मतलब है कहना, जो विंड थी, वो इमेडियेटली, तुरंथ, अग्रीड, तयार हो गई, एंड आस्ड और कहा, दसन, सन से कहा, सूरच से कहा, क्या कहा? टू हाइड, छुप जाने को कहा हाइना, तू हाइड मतलब छुपने को कहा, इट्सेल मतलब खुद, खुद छुप जाने के लिए कहा, behind the clouds, बादलों के पीछे, ठीक है, बादलों के पीछे, खुद को छुप जाने के लिए कह दिया, किसने? विंड ने, सूरच से ऐसा कह दिया? the wind then और उसके बाद the wind मतलब हवा then मतलब उसके बाद क्या करती started हवा ने उसके बाद सुरू कर दिया क्या सुरू कर दिया blowing with full force blowing मतलब बहना सुरू कर दिया चलना सुरू कर दिया हवा ने हवा चलती ना तेज वैसे ही blowing सुरू कर दिया बहना with full force पूरी ताकत के साथ with मतलब के साथ किसके साथ full force पूरी ताकत के साथ बहना सुरू कर दिया हवा ने हवा चल रही थी बहुत जोर जोर से but लेकिन the harder the wind blue blue की second form दे को blue आ गई है आपन B-L-O-W blue की past form है but लेकिन the harder जितना तेज the wind हवा blue मतलब बही जितना तेज हवा बही हवा चली the tighter उतना मजबूत the man वो व्यक्ती held मतलब पकड़ा उतने तेजी से उस व्यक्ती ने पकड़ लिया hold की second form है यहाँ पर held पकड़ लिया his coat अपने coat को against him अपने से लगा के against ही मतलब अपने से चिपका के सटा के समझे इस लाइन को जितनी तेज हवा चल रही थी उतना ही tight उस व्यक्ती ने पकड़ लिया था अपने जैकेट को against ही मतलब अपने से टिका के चिपका के पकड़ लिया था ठीक है अब फिर क्या हुआ the wind kept on blowing keep on की second form है kept on देखो keep का मतलब क्या होता है जारी रखना उसी की second form क्या है यहाँ पर kept जारी रखा उसके साथ on preposition लगती kept on जारी रखा देखो the wind हवाने kept on keep on की second form है kept on हवाने जारी रखा क्या जारी रखा blowing बहना हवाने बहना चालू रखा तक नहीं गई जब तक की ओ ठक नहीं गई हवाने चलना जारू रखा बहना जारी रखा continue रखा बट लेकिन इट कुड नॉट इट कुड नॉट रिमूव वो रिमूव नहीं कर पाई निकाल नहीं पाई दक कोट उस कोट को है ना फ्रॉम दा मैंस बैक उस मैं की उस व्यक्ति की बैक मतलब पीट से मतलब उसकी बॉड़ी से वो उस कोट को रिमूव नहीं कर पाई हटवा नहीं पाई उस कोट को इट वाज नाव दा संस टरन इट वाज ये थी नाव अब किसकी बारी दा संस टरन उस सूरज की टरन मतलब बारी अब ये सूरज की बारी थी है ना इट उसने सूरज नहीं क्या किया? जेन्टली बड़े आराम से शोन मतलब चमकने लगा आहिस्ता से उसने क्या कर दिया? शोन, sign के second form है S-H-I-N-E shine के second form है, शोन मतलब चमकना सूरज ने आहिस्ता से क्या किया? चमकना सुरू कर दिया बहुत तेजी से चमकने लगा its beam beams upon the traveler it gently shown its beams, देखो, समझना shown का मतलब क्या होता है, चमकना, चमकाना its beam मतलब अपने प्रकास की केर्णों को अपन के उपर the traveler मतलब उस यात्री सूरज ने क्या किया उस यात्री के उपर प्रकास की beam को, केर्णों को क्या किया, उसने shown मतलब चमकना शुरू कर दिया, उसके उपर केर्णे पढ़ने लगी सूरज की, the man felt so warm उस व्यक्ती ने feel किया, महसूस किया क्या महसूस किया, so मतलब इतना warm, मतलब गरम, इतना गरम महसूस किया that की he took off, take off की second form है, took off समझ गया, take off की second form क्या है, took off कि उसने क्या क्या, took off कर दिया, मतलब निकाल लिया, his coat अपने coat को उसने उतार लिया है न, take off कर लिया does, इस प्रकार से इस तरह से, the sun won, won, the competition does, इस प्रकार से जो सूरज था, won, मतलब जीद गया, the competition है न, ठीक है, win की second form है, इसको one पढ़ते one नहीं पढ़ते, one है न, win की past form है, यह v2, okay इस प्रकार से सुरज उस competition को, उस प्रतियोगिता को जीद जाता है, ठीक है guys, okay कैसी लगी आपको इस story, मुझे comment करके जरूर बताना, thank you very much my dear strength, और आपको किस type की video चीए, आपको आप वो भी मुझे बता सकते हैं, अलग-अलग topic के उपर हम आपके लिए video बनाएंगे thank you guys